किसान भाइयों, जब हमारी फसल में वायरस का अटैक हो जाता है तो उसमें सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल यानी जिम्मेवार होता है आपका सकिंग पेस्ट। सकिंग पेस्ट में आपका वाइट फ्लाई हो गया, थ्रिप्स हो गया, एफिड हो गए, जैसिड हो गए, ये सभी आते हैं। तो किसान भाइयों, इससे ही वायरस जनरेट हो जाता है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम एक ऐसे इंसेक्टिसाइड के बारे में बात करने वाले हैं जो कि जो सकिंग पेस्ट को कंट्रोल करता हो। तो जी हाँ किसान भाइयों, थंबनेल पे देख के आपको पता ही चल ही चुका होगा कि आज के वीडियो में हम Acetamiprid के बारे में पूरी डिटेल से आपको जानकारी देने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को भी ऑन कर लो ताकि आने वाले हमारे ऐसे ही नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरुआत करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और आप देख रहे हो Indian Agripoint, जहाँ पे आपको ऐसे ही खेती संबंधित नए नए वीडियो मिलते रहते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले जानते हैं मानिक में आपको कौन सा कंटेंट यानी कौन सा टेक्निकल देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, मानिक ये टाटा कंपनी का आता है, उसमें आपको Acetamiprid 20% SP formulation में आपको देखने को मिल जाता है। तो किसान भाइयों, एसपी का मतलब है सोल्यूबल पाउडर फॉर्मुलेशन, तो एक पाउडर फॉर्मुलेशन में आ जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि अन्य कौन से कंपनियों का आपको Acetamiprid 20% मिल जाता है। तो किसान भाइयों, मानिक नाम से टाटा कंपनी का, धनप्रीत नाम से धानुका कंपनी का, लिफ्ट नाम से इंडोफिल कंपनी का, उसी के साथ साथ इनोवा नाम से नागार्जुना कंपनी का, और वैपकिल नाम से आपका बायोस्टैट कंपनी का, और sharp नाम से आपका इंसेक्टिसाइड इंडिया लिमिटेड यानी ट्रैक्टर ब्रांड का, और अन्य और भी कंपनियों की आपको मार्केट में मिल जाते हैं। चाहे तो उनमें से कोई भी एक खरीद कर उनका छिड़काव आपकी फसल में आप कर सकते हो। सिर्फ 20% आपको उसमें फॉर्मुलेशन होना ज़रूरी होता है। किसान भाइयों, चलिए अब जानते हैं Acetamiprid की मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो किसान भाइयों, Acetamiprid नियोनिकोटोनाइड ग्रुप से बिलोंग करता है। किसान भाइयों, ये एक Systemic Insecticide है जो कि कीटकों की पेट में जाकर कार्य करता है। इसमें स्टमक पॉइजन एक्शन है, जिससे कि जब कीटक कुछ खाता है उसके अंदर पेट में जाता है तो कीटकों की नर्वस सिस्टम को डैमेज कर कर कीटकों को पैरालाइज कर कर ये भूखा ही उनको मारने का काम करता है। तो किसान भाइयों, इसमें ओविसाइडल भी इफेक्ट है। तो किसान भाइयों, इसमें ओविसाइडल इफेक्ट है, इसी वजह से कीटकों के जो अंडे होते हैं पत्तियों के पिछले भाग में जो अंडे रहते हैं उसको भी एक ख़त्म करने का काम करता है। और एक बात, इसमें ट्रांसलिमिनार भी एक्शन है। तो किसान भाई, इससे क्या होता है, जो छिड़काव के दौरान एक बूंद भी पत्तियों के ऊपर पड़ती है, ऊपरी भाग पे पड़ती है, तो ये पूरी तरीके से नीचे फैल जाती है, नीचे की तरफ भी ये फैल जाती है। तो इससे ट्रांसलिमिनर एक्शन कहा जाता है। तो ये ट्रांसलिमिनर एक्शन भी Acetamiprid में मौजूद है। तो किसान भाई, एक एडल्टिसाइड होने के साथ साथ ये एक लार्वा साइड भी है, यानी कीटकों की जो एडल्ट अवस्था होती है उसमें भी ये कीटकों को मारने की क्षमता रखता है। उसी के साथ साथ लार्वा अवस्था में भी ये कीटकों को मारना मारने की क्षमता रखता है। तो ये हुई इसकी मोड ऑफ एक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसकी क्रॉप स्प्रे के बारे में। तो किसान भाइयों, Acetamiprid आपको आप अंगूर, अनार, मिर्च, टमाटर, बैंगन, लौकी, कद्दू, सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय, अनाज वर्गीय और सभी बागवानी एवं सभी फसलों में आप एसिटामाप्रिड का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली वैसी बात नहीं। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं एसिटामाप्रिड के इंसेक्ट कंट्रोल के बारे में, यानी कौन कौन से इंसेक्ट को एसिटामाप्रिड कंट्रोल करता है। तो किसान भाइयों, एसिटामाप्रिड सभी प्रकार के सकिंग पेस्ट होते हैं उनको कंट्रोल कर देता है। उसमें आपका एफिड, जैसिड, वाइट फ्लाइज जो काले मच्छर होते हैं उनको भी कंट्रोल करता है। उसी के साथ साथ लीफ हॉपर, प्लांट बग्स और काफ़ी हद तक ये लिप माइनर को भी कंट्रोल कर लेता है। तो किसान भाइयों, इसका वाइट फ्लाई और एफिड जैसिड के लिए काफ़ी अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं एसिटामाप्रिड की कॉम्पेटिबिलिटी और कॉम्बिनेशन के बारे में। तो किसान भाइयों, एसिटामाप्रिड को आप किसी भी इंसेक्टिसाइड हो, फंजीसाइड हो, टॉनिक हो, उनके साथ कॉम्बिनेशन आप इसका कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन किसान भाइयों, इसका उपयोग आप नियोनिकोटोनाइड जो ग्रुप है, यानी एसिटामाप्रिड का खुद का जो ग्रुप है, उस ग्रुप से जो एसिटामाप्रिड बिलोंग करता है, उस ग्रुप के अदर मेंबर है, अदर टेक्निकल है, उनके साथ एसिटामाप्रिड का बिल्कुल भी आपको इस्तेमाल नहीं करना है। यानी नियोनिकोटोनिन ग्रुप से ग्रुप के अलावा किसी भी ग्रुप के इंसेक्टिसाइड हो, फंजीसाइड हो, उनके साथ आप इसका बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हो। इसका एक बेस्ट कॉम्बिनेशन है TATA Manik और मार्कर, यानी जानुका कंपनी का जो मार्कर आता है बाईफेंथ्रिन, ऑलरेडी हमारे चैनल पर उसका भी एक वीडियो बन चुका है, चाहे तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो। तो उन दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। वो इल्लियों के साथ साथ आपका वाइट फ्लाई जैसिड जो सकिंग पेस्ट है उनको भी कंट्रोल कर लेता है। किसान भाइयों, अब जानते हैं एसिटामाप्रिड की रेसिडुअल एक्टिविटी और रेन फास्टनेस के बारे में। तो किसान भाइयों, एसिटामाप्रिड की रेसिडुअल एक्टिविटी लगभग सात से आठ दिनों तक की है, यानी इसका रेसिड्यू आपकी फसल में सात से आठ दिनों तक का रहता है, यानी सात से आठ दिनों तक आपको फसल में प्रोटेक्शन मिल जाता है। इसकी रेन फास्टनेस की बात करें तो लगभग आपको एक से डेढ़ घंटे का रेन फास्टनेस इसका देखने को मिल जाता है। और इसकी टॉक्सिसिटी की बात करें तो किसान भाइयों, एक येलो लेबल वाला कीटनाशक है जो कि हाईली टॉक्सिक है, यानी इन्वायरमेंट के लिए भी ये सेफ नहीं है, ये हाईली टॉक्सिक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसकी स्टेज ऑफ एप्लीकेशन के बारे में। तो किसान भाइयों, फसल की कौन सी भी अवस्था हो, फ्लावरिंग हो या फिर कोई भी अवस्था हो, सभी अवस्था में फसल की आप एसिटामाप्रिड का इस्तेमाल कर सकते हो। आपको बिंदास इसका इस्तेमाल आप किसी भी स्टेज में कर सकते हो। किसान भाइयों, चलिए आप जानते हैं एसिटामाप्रिड की मेथड ऑफ एप्लीकेशन के बारे में, यानी किस प्रकार आपको एसिटामाप्रिड को इस्तेमाल करना है। तो किसान भाइयों, एसिटामाप्रिड को आप सिर्फ स्प्रेइंग पर्पज़ के लिए ही इस्तेमाल करें। आ, कुछ लोग कहेंगे कि सर ये सिस्टमिक है तो नीचे से देने के लिए, ज़मीन से देने के लिए भी ये चलेगा क्या? नहीं, आ, क्योंकि किसान भाइयों इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी कम है, यानी एक बहुत ही कम दिन आपकी फसल को प्रोटेक्शन दे देता है। और इसकी कॉस्टिंग कॉस्टिंग के अकॉर्डिंग आपको इसके रिजल्ट भी उतने आपको नहीं मिलते नीचे से, तो आप ऊपर से स्प्रेइंग पर्पज़ के लिए इसका इस्तेमाल करें, नीचे से बिल्कुल भी इसका इस्तेमाल ना करें। किसान भाइयों चलिए आप जानते हैं वीडियो की मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यानी Acetamiprid के डोज के बारे में। तो उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करो तो जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बगल में बेल आइकॉन है उसको भी ऑन कर लो ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो किसान भाइयों Acetamiprid को आपको 200 लीटर पानी के लिए 100 ग्राम का इस्तेमाल आपको करना है। 20 लीटर पानी के लिए आपको 10 ग्राम और 15 लीटर पानी के लिए 8 ग्राम का आपको Acetamiprid का इस्तेमाल करना है। इसकी पैकिंग और प्राइस की बात करें तो लगभग इसकी पैकिंग 20 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम जैसी और भी पैकिंग में ये मार्केट में इजीली आपको मिल जाता है। तो किसान भाइयों <clears throat> ये किसी भी पेस्टिसाइड शॉप में इजीली आपको मिल जाता है। और इसकी 100 ग्राम पैकिंग की बात करें तो लगभग ये 150 से 180 के बीच में आपको आ, मिल जाता है। तो किसान भाई यहाँ पे प्राइस आपके सिर्फ अंदाजे के लिए मैं बताता हूँ हर एक वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ये वीडियो अन्य किसान साथियों तक भी शेयर करना ताकि उनको भी Acetamiprid की जानकारी मिल सके और वो भी उसका इस्तेमाल सकिंग पेस्ट के कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल कर सके। तो चलिए मिलते हैं आगे से इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, धन्यवाद।